Lenovo Ideapad Gaming. मुझे पता है लैपटॉप थोड़ा सा लेट होगा, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा ही लेट हो गया, क्योंकि 6000 सीरीज के लैपटॉप और 12 जनरेशन अभी आना शुरू हो चुके हैं। बट एक चीज़ मैं आपको बता दूं, 5000 सीरीज ना तब तक रेलेवेंट रहेगी जब तक 6000 सीरीज बिल्कुल प्रॉपरली नहीं आ जाती मार्केट में, क्योंकि 5000 सीरीज वाले लैपटॉप के प्राइसेस डाउन होंगे और हो भी रहे हैं, आपने देखा होगा ऑनलाइन। और 12 जनरेशन वाले और 6000 सीरीज वाले लैपटॉप भी आ चुके हैं हमारे पास, बहुत जल्दी वीडियो ड्रॉप करेंगे उनकी। अब ये जो हमारा लैपटॉप है ये आज की डेट में 79,000 का है, तो 79,000 में आपको ये लेना चाहिए या नहीं वो वीडियो के अंत तक पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हमारा कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाता है, उसके अंदर बढ़िया सी पैकिंग में निकल जाता है हमारा लैपटॉप, एक पावर कॉर्ड निकल जाएगी, एक 170 वॉट का पावर अडाप्टर, थोड़े बहुत पर्चे, एक आपको एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव का एनक्लोजर मिल जाएगा जो अपग्रेड में काम आएगा, वो आपको भी आगे बताता हूँ। और फाइनली ये निकल जाता है हमारा लैपटॉप। तो जो इसके आगे की सुंदरता है वो भी दिखाते हैं आपको, स्पेसिफिकेशन आपको बताता हूँ। Ryzen 7 5800H इसके अंदर प्रोसेसर है, RTX 3050 मिल जाएगा जो हमारा चार जीबी ग्राफिक कार्ड है, जो हमारा 85 what TGP के साथ आता है। और इसके अंदर हमारी सिक्सटीन जीबी रैम है और यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल चैनल में है, मतलब यहाँ पे जो स्लॉट्स यूज्ड है वो वन ऑफ टू है, तो सिंगल चैनल में लगी हुई है thirty two hundred megahertz clock speed वाली। तो मैक्सिमम अपग्रेड ऑप्शंस के बारे में अगर आपको बताता हूँ रैम के मामले में तो थर्टी टू जीबी तक हो जानी चाहिए अपग्रेड, बट अमेजॉन पे जो मेंशन्ड है वो मैक्सिमम सिक्सटीन जीबी मेंशन्ड है। अगर मैक्सिमम सिक्सटीन जीबी होनी थी तो एट एट के दो आ जाते ना, फिर बंदा अपग्रेड ही ना करता। सिंगल चैनल में लगाइए तो डेफिनेटली थर्टी टू तक तो ये हो जाएगा। कोई अगर इसको यूज कर रहा हो जिसने थर्टी टू में अपग्रेड किया हो वो कॉमेंट में बता सकता है, पिन कर देंगे आपका कमेंट। इसके अंदर हमारे को फाइव वन टू जीबी की M dot two P C I gen three S S D मिल जाती है और इसके एस एस डी की रीड एंड राइट स्पीड मैंने निकाल के देखी थी, जो आपने सामने देख सकते हो, जितनी जेन थ्री की होती है उतनी है। WiFi five and Bluetooth version five point zero मिल जाता है और M S Office home and student twenty twenty one आपको लाइफ टाइम के लिए मिल जाता है। अब एक छोटा सा ड्रॉबैक कह सकते हैं, इसके अंदर जो वाईफाई वर्जन है वो वाईफाई फाइव है, जबकि वाईफाई सिक्स ई तक आ चुका है, तो एटलीस्ट वाईफाई सिक्स होना चाहिए था। और ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट वन या फाइव पॉइंट टू जो भी है वो नहीं है, बट वही साथ के साथ वही है, कहीं में अगर कॉस्ट कटिंग होती है तो आपको एमएस ऑफिस मिल रहा है। तो अगर आप ऑफिशियल वर्क करने वाले ज्यादा हो और बहुत ही कैजुअल गेमर हो तो ये सही ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। तो अगर स्टोरेज का मैक्सिमम अपग्रेड ऑप्शन आपको बताऊं, एक टीबी तक की एचडीडी आप इसके अंदर लगा सकते हो, जो एनक्लोजर साथ में मिला था उसके साथ, और एक एसएसडी का स्लॉट भी आपको खाली मिलेगा जिसमें मैक्सिमम वन टीबी तक एसएसडी लगा सकते हो, और एक फाइव वन टू जीबी की आपकी ऑक्यूपाइड है, उसमें भी अगर अपग्रेड करना हो तो एक टीबी तक मैक्स आपकी लग जाएगी। और इसके दूसरे वेरिएंट्स भी हैं, जैसे ryzen 5 के साथ sixteen fifty, thirty fifty, i five के साथ, और बहुत सारे वेरिएंट्स हैं, सबके लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, चेक करना हो तो वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये पार्ट है देहरादून स्लैश उत्तराखंड वाले लोगों के लिए, टाइम स्टैम्प में आपने देख लिया होगा। तो ये लैपटॉप हमें प्रोवाइड किया laptop store Dehradun, all thanks to them. और अगर आपको भी gaming लैपटॉप परचेज करना है, प्रोडक्टिविटी लैपटॉप परचेज करना है, आपको कमर्शियल लैपटॉप परचेज करना है, सारी वैरायटी आपको यहाँ पे मिल जाएगी और सारे पेमेंट ऑप्शंस भी मिलते हैं, लाइक कैश, क्रेडिट, ईएमआई। तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स और एड्रेस है डिस्क्रिप्शन में, वहां पे विजिट करो, कॉल करो, कंफर्म करो और बाय करो अपने लिए लैपटॉप अगर करना है तो। बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। इसके अंदर 15.6 इंचेस की full HD IPS anti glare display मिल जाती है, 250 निट्स की ब्राइटनेस है, 45% एनटीएससी है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। तो जो डिस्प्ले है वो वही बेसिक वाली डिस्प्ले है जैसे आपको एक लाख से नीचे वाला लैपटॉप मिलेगी। और बात आती है रिफ्रेश रेट की, रिफ्रेश रेट बढ़िया है, gaming के मामले में मजा दे देगा आपको। और अगर आपको मल्टीमीडिया वगैरह के लिए चाहिए कोई दिक्कत नहीं है, ना तो ज्यादा अच्छी कहूंगा ना ज्यादा बेकार कह सकता हूँ, जो एक बेसिक डिस्प्ले होती है वैसा ही आपको एक्सपीरियंस मिलेगा। कलर एक्यूरेसी वाले टास्क इसके अंदर आप ढंग से नहीं करवाओगे क्योंकि 45% एनटीएससी है, जो कलर गैमेट है वो इतना अच्छा नहीं होता। बट स्टिल हाँ ये कहूंगा कि अगर आप पहली बार लैपटॉप परचेज कर रहे हो बजट रेंज का उसके हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है। बात करते हैं कीबोर्ड और ट्रैक पैड की ना, तो कीबोर्ड इसके अंदर बिल्कुल Lenovo लीजन जैसा मिल जाता है, जो हमारा 2020 वाला मॉडल है। जो टाइपिंग एक्सपीरियंस है वो भी बढ़िया रहता है। और सिंगल कलर बैकलिट कीबोर्ड आपको मिल जाएगा यहाँ पे। और जो ट्रैक पैड है वो भी साइज अच्छा है और ट्रैक पैड यूज करने में बढ़िया लगता है हमारे को। और यहाँ पे जो कीबोर्ड की लाइट है वो हमारे को दो लेवल की ब्राइटनेस मिल जाती है, एक ऑफ हो गई, एक सिंगल और एक सेकंड, ये हमारी फुल ब्राइटनेस है। अगर इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं ना, तो प्लास्टिक बिल्ड में आपको मिल जाएगा। और ये लीजन का छोटा भाई है, मतलब जो ideapad gaming सीरीज है ना वो बजट में आती है, तो लीजन जैसी बिल्ड क्वालिटी नहीं आपको मिलेगी, बट वैसे बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। टॉप लिड फ्लेक्स भी यहाँ पे काफी मिनिमल सा है, यहाँ पे Lenovo की ब्रांडिंग है और ऐसे कटवट के डिजाइन बने हुए हैं यहाँ पे, काफी क्लीन और मिनिमल सा लुक है। gaming लैपटॉप तो लगता ही नहीं है ये। और कीबोर्ड फ्लेक्स इसके अंदर थोड़ा सा ज्यादा मिल जाता है, बट वैसे जो बिल्ड क्वालिटी है लैपटॉप की बिल्कुल चीप फील नहीं होती। अंदर से भी यहाँ पे प्लास्टिक बिल्ड में हमारे को मिल जाएगा पूरा। पीछे यहाँ पे हमारे को एग्जॉस्ट वेंट मिल जाते हैं, ज्यादा बड़े चौड़े तो नहीं है बट ठीक है। बाकी टेम्परेचर आपको आगे पता लग जाएंगे gaming में। और एक एयर एग्जॉस्ट वेंट यहाँ पे भी दिया है और एक एयर एग्जॉस्ट वेंट आपका लेफ्ट साइड में मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे भी हमारे को वेंट्स मिल जाते हैं जो हमारे एयर फ्लो के लिए है, जिनका एयर फ्लो इस तरफ निकलता है। इससे स्क्रीन को कोई दिक्कत नहीं है, मैंने खुद टेस्ट करके देखा, यहाँ तक एयर फ्लो इसका ना यहाँ से कट के ऊपर की तरफ हो जाता है, स्क्रीन की तरफ नहीं जाता। और पीछे यहाँ पे मतलब क्लोज्ड है, जो एग्जॉस्ट वेंट है वो इसके अंदर है, यहाँ पे ideapad gaming लिखा है, तो जो अंदर वाले एग्जॉस्ट वेंट है ना वो लैपटॉप खोलने के बाद यहाँ पे वर्क करते हैं इस तरीके से। और यहाँ पे वॉबलिंग भी हमारे को ना काफी कम मिलती है, जो भी हमारे बिल्ड क्वालिटी में इंक्लूड होती है, तो बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से मैं कहूंगा सही है। पोर्ट्स के मामले में राइट साइड में दो हमारे को यूएसबी 3.2 जेन 1 वाले पोर्ट मिल जाएंगे और एक हेडफोन माइक जैक का कॉम्बो वाला पोर्ट मिल जाता है। और लेफ्ट साइड में एक पावर इनपुट का पोर्ट मिल जाएगा, RJ45 LAN port, HDMI 2.0 का पोर्ट, एक USB type C 3.2 जेन 1 वाला पोर्ट मिल जाएगा। डिस्प्ले आउटपुट नहीं मिलेगा, सिर्फ डेटा ट्रांसफर के लिए है ये।
ये इसका वेबकैम है और माइक है, कैसी लग रही है आवाज बताओ। एक नंबर है, पंखा चल रहा है एंड यहाँ पे हमारे दो लाइट्स लगी हैं, तो थोड़ा सा मैं ब्राइट दिख रहा हूँ आपको, बट नॉर्मल रूम की लाइटिंग कंडीशन में भी ठीक ठाक देता है। मेरे को अच्छा लग रहा है वेबकैम जिस प्राइस में आता है। आपको कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है बताओ ना।
और इसके कैमरा के ऊपर ना हमारे को प्राइवेसी शटर मिल जाता है, इधर की तरफ करेंगे तो हमारा कैमरा ऑन हो जाएगा और अगर हम ऐसे बंद कर देते हैं तो हमारा कैमरा ऑफ हो जाता है। ये बढ़िया है प्राइवेसी के लिए। स्पीकर बढ़िया है इसके, काफी अच्छी खासी लाउड सी आवाज है, इतनी मतलब बेकार नहीं कहूंगा। और डेसिबल तुम बता था मैं लास्ट वीडियो में, फोन में हमारे 90 डेसिबल से ऊपर रिकॉर्ड ही नहीं करता। और डेसिबल मीटर मैंने मंगाया था वो भी कुछ ऐसा सही निकला, एक लेवल बाद उसके डेसिबल रुक जाते हैं 100 डेसिबल के बाद, तो मैं रिलाई नहीं कर सकता, अपने मुंह से बताता हूँ। स्पीकर की आवाज बढ़िया है, लाउड है और जिस प्राइस में आता है उस हिसाब से मतलब आपको सही मिलेगी। और नीचे हमारे को दो डाउन फायरिंग स्पीकर मिलते हैं, एक इस तरफ और एक इस तरफ, दो दो वॉट के दो स्पीकर है। और लैपटॉप में ना बैटरी बहुत मैटर करती है, इसके अंदर हमारे को 45 वाट आवर की बैटरी मिलती है। और मैंने इसको ना बेसिक यूज करके देखा था, वही बैटरी सेवर मोड लगा दिया था, Lenovo Vantage में क्वाइट मोड सेलेक्ट किया था, 50% screen brightness, keyboard light off, but जो पैनल का रिफ्रेश रेट था ना वो 120 हर्ट्ज था, उसके अंदर मेरे को 1.5 आवर्स तक का बैकअप मिला, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। एक लैपटॉप से हम उम्मीद करेंगे एटलीस्ट इन कंडीशन में 2 से 3 घंटे का बैकअप दे, तो बैटरी बैकअप से ज्यादा उम्मीद ना की जाए इस लैपटॉप से, तो इतना ही मेरा कहना है। अब benchmarks की बात कर लेते हैं। परफॉर्मेंस जो हमारी हो गई, इसके अंदर सिनेमैच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर आप देख सकते हो twelve thousand eight fifty six और सिंगल कोर one four two nine और सिमिलरली गीकबेंच फाइव जो हमारा सीपीयू टेस्ट है six one nine four multi core one three five seven single core. तो पहले दो टेस्ट हमारे सीपीयू के होते हैं और जो स्कोर्स निकल के आए हैं वो Ryzen seven fifty eight hundred H के हिसाब से बिल्कुल सही है। जैसे हमने दूसरे लैपटॉप से देखा था Ryzen seven fifty eight hundred H के हिसाब से थोड़ी कम परफॉर्मेंस दे रहा था, इसके अंदर ऐसा नहीं है। और थ्री डी मार्क टाइम्स फाइव भी किया था हमने इसके अंदर, जो टोटल स्कोर निकला फाइव फोर फोर थ्री, उसमें graphics five one six zero, CPU seven nine double zero, जो कि सही स्कोर है हमारा। एंड then PC mark ten जिसका टोटल स्कोर सिक्स जीरो सिक्स नाइन आया, तो सिक्स थाउजेंड इसका बढ़िया है। अब इस लैपटॉप के बारे में आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि आप क्या क्या कर सकते हो। इसके अंदर आप टेन एट्टी पी से लेके फोर के वीडियो एडिटिंग आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं देगा जितने इसके मल्टी कोर स्कोर्स हैं। सिमिलरली बात करते हैं थ्री डी मॉडलिंग, डिजाइनिंग या जो भी ग्राफिक्स का वर्क करने वाले लोग, उनके हिसाब से मैं कहूंगा जो जीपीयू है वो थर्टी सिक्सटी आप प्रेफर करो, प्रोसेसर ये आपका बढ़िया रहेगा। और बाकी बात आती है फोटोशॉप वगैरह की, वो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, वो सब आप काम कर लोगे। तो ओवरऑल देखा जाए तो इसका जो सीपीयू है साथ में थर्टी फिफ्टी के साथ पेयर्ड है, उसके मामले में जो ओवरऑल लैपटॉप की परफॉर्मेंस है जिस प्राइस में आ रहा है उसमें बढ़िया है। बात करते हैं gaming टेस्ट की। बात क्यों करते हैं gaming टेस्ट आपको करके दिखाएंगे। गेम खेले हमने इसके अंदर चार पांच, देखो गेम टेस्ट और फिर उसके बाद बात करते हैं कंक्लूजन की। पहले गेम से स्टार्ट करते हैं, वैलोरेंट टेस्ट कर रहे हैं। हाई सेटिंग्स पे आपने सामने सेटिंग्स देख ही सकते हो और यहाँ पे हाई सेटिंग्स पे एज ऑब्वियस हमारे को 180 190 एफपीएस मिल रहा है, क्योंकि Ryzen seven fifty eight hundred H है हमारे पास इसके अंदर। तो जो वैलोरेंट की परफॉर्मेंस वो बढ़िया मिली थी, क्योंकि ये वाला जो गेम हमारा सीपीयू बेस्ड है और आपको सीपीयू के टेम्परेचर 90 प्लस दिखाई देंगे, क्योंकि जो रूम टेम्परेचर हमारा 28 टू 30 डिग्रीज है, तो उसके अकॉर्डिंग आप जज करना। I know temperature इतने एक्सेप्टेबल नहीं है, बट स्टिल अगर आप देखोगे तो कोई थ्रॉटलिंग का हमारा ऐसा कोई इशू नहीं है। अगर हम Cooling Pad Used करेंगे तो डेफिनेटली हम 90 के बिलो जा सकते हैं आराम से। Then second हमारा वॉरजोन फील्ड ऑफ व्यू हमारा 100 है, पर जो सेटिंग्स है वो high to medium to low का मिक्सचर है जो आप अपने सामने देख सकते हो। एंड यहाँ पे वॉरजोन में भी हमारे को जो टेम्परेचर्स मिल रहे हैं वो 90 प्लस अप्रॉक्स है। एंड गेम प्ले आप देख सकते हो 90 टू 100 एफपीएस हमारे को मिल रहे हैं, जो कि काफी बढ़िया एक्सपीरियंस हमारे को दे रहा है, एकदम smooth game play. Then the third one C S GO high preset पे हम यहाँ पे टेस्ट कर रहे हैं। एंड सी एस गो के अंदर भी एज एक्सपेक्टेड वैलोरेंट वाली परफॉर्मेंस मिल रही थी, 190, 200, 200 प्लस एफपीएस समटाइम्स, कुछ ऐसी परफॉर्मेंस है। सीपीयू टेम्परेचर इतने ज्यादा है नहीं। और हाँ, अगर जीपीयू टेम्परेचर की बात बताऊं तो जीपीयू टेम्परेचर 80 प्लस जा रहे हैं और 80 प्लस थोड़े से ज्यादा होते हैं, बट स्टिल मैं एक चीज कहूंगा कि 29 डिग्रीज रूम टेम्परेचर है। Cooling Pad Used करोगे या एसी वाला रूम यूज करोगे तो डेफिनेटली आपको कोई इशू नहीं होने वाला। वैसे इशू तो अभी भी नहीं हो रहा, कोई ऐसे क्लॉक स्पीड हमारी ड्रॉप नहीं हो रही, कोई थ्रॉटलिंग वगैरह नहीं हो रही यहाँ पे। उसके बाद हमारा प्यारा जी टी ए फाइव सेटिंग्स आप अपने सामने देख सकते हो, वेरी हाई और हाई सेटिंग्स है जो मैंने यहाँ पे यूज की है और उसके अकॉर्डिंग जो हमारी परफॉर्मेंस यहाँ पे बढ़िया निकल के आ रही है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था हंड्रेड प्लस एफपीएस आएंगे, बट स्टिल उसका रीजन यही है कि सिंगल चैनल रैम यूज हो रही है और सिंगल चैनल रैम की वजह से सारे गेम्स में थोड़ा थोड़ा फर्क आ रहा है। मतलब जितने एफपीएस अभी आप देख रहे हो, अगर यही हमारी dual channel eight eight GB की दो स्टिक होती तो इनसे 10 से 15 एफपीएस हमारे को ज्यादा मिलते हैं, तो ये भी एक रीजन है। एंड अगर बात करें gaming performance के बारे में तो gaming performance नो डाउट अच्छी है इस लैपटॉप की। Then we tested Forza Horizon 5 और हाई प्रीसेट हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं क्योंकि चार जीबी का ग्राफिक कार्ड है, हाई प्रीसेट ही हम रख सकते थे यहाँ पे। एंड हाई प्रीसेट पे आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे को 60 टू 70 एफपीएस मिल रहे हैं जो कि सही है। और इसमें सीपीयू जीपीयू टेम्परेचर भी ठीक ठाक है, मतलब ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और रूम टेम्परेचर वही आप साइड में देख सकते हो 28 टू 30 डिग्रीज के बीच में। और अब मैं क्या बोलूं बार बार। Then the last game Red Dead Redemption 2, Red Dead Redemption 2 हमने रखा है बैलेंस प्रीसेट पे, बैलेंस का मिडल वाला जो 50% बार होती है।
अल्ट्रा हाई मीडियम लो का मिक्सचर होता है हमारा ये, और उसके अंदर जो हमारे को परफॉर्मेंस मिल रही है वो 60 प्लस एफपीएस है, जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है मैं सच बताऊं, क्योंकि ये वाला जो प्रीसेट मैं यूज करता हूँ ना, ये वाला वो प्रीसेट है जिसके अंदर आपको ग्राफिक्स भी सैक्रिफाइस नहीं करने पड़ते, एकदम मतलब ओपी लेवल ग्राफिक्स रहता है गेम में, और एफपीएस भी आपको बढ़िया मिल जाता है आरडीआर टू में। एंड टेम्परेचर यहाँ पे हमारे ऑब्वियसली ज्यादा जा रहे हैं, सीपीयू के भी और जीपीयू के भी। फिर मैंने ट्राई किया Cooling Pad लगा के, लैब केयर का Cooling Pad हमने लगा रखा है इसके नीचे, एंड जो रूम टेम्परेचर था वो 31 डिग्रीज था at the time of cooling pad. And उसके बाद भी हमारे जो सीपीयू टेम्परेचर्स हैं वो 85 अप्रॉक्स तक आ गए थे, एंड जो जीपीयू है वो भी 80 से नीचे आ गए थे। तो मैं कह सकता हूँ कि भाई गर्मी आ गई है, सबको Cooling Pad लगाना चाहिए। मेरा तो पर्सनली यही ओपिनियन है, <laughs> चाहे कोई भी लैपटॉप हो। सो गाइज ये था इसका पूरा review Lenovo Ideapad Gaming 3 Ryzen 7 5800H वाला 3050 के साथ। तो जो चीजें आपको इसके अंदर मिल रही हैं वो इसके प्राइस के हिसाब से बिल्कुल जस्टिफाइड है, चाहे वो gaming performance हो, चाहे इसके सीपीयू की परफॉर्मेंस हो, जो भी benchmarks आपने देखे उसके अकॉर्डिंग अगर मैं आपको कहूंगा तो आप इसके लिए जा सकते हो। ड्रॉबैक बता देता हूँ, ड्रॉबैक हमारे को इसके अंदर मिलता है, एक ही ड्रॉबैक है जो वायरलेस कनेक्टिविटी को लेके है, वाईफाई 5 और ब्लूटूथ वर्जन 5.0, जो अगर साथ के लैपटॉप से अगर कंपेयर करते हैं, हाँ कंपैरिजन की बात आ गई अब, ये कंक्लूजन का बेस्ट पार्ट है। इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाली थी, वहां पे तुमने पूछा कि भैया क्या क्या क्या, मैंने कहा अभी बता देते हैं। अब मैक्सिमम सवाल यही थे, जो भी इनके कंपेटिटर लैपटॉप है जो मैंने रिव्यू कर रखे हैं उनके साथ आपको बताता हूँ। Better than Nitro, obviously Nitro से बेटर नहीं है, क्योंकि जो बिल्ड क्वालिटी है वो बिल्कुल सेम ideapad gaming और नाइट्रो के, और वायरलेस कनेक्टिविटी में नाइट्रो बेटर रहता है इसके कंपैरिजन में। Then G F sixty five thin जो हमारा 3050 के साथ आता है with i5 and i7, तो उससे तो डेफिनेटली बेटर है। अगर आपको इन दोनों में चॉइस करनी है तो आप डेफिनेटली ideapad Gaming 3 के लिए जाओ। और G fifteen and A fifteen जो Ryzen 7 4800H और 3050 के साथ आते हैं, हमारे asus के दोनों लैपटॉप्स हैं, उसके मामले में कहूंगा दोनों से बेटर नहीं है due to wireless connectivity and the build quality as well. Asus के लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी बेटर होती है ideapad gaming जो सीरीज है ना उससे, तो यहाँ पे भी सेम पॉइंट आता है। Then आपका लीजन, लीजन ऑब्वियसली वो तो टॉप ऑफ द लाइन है, क्योंकि ideapad जो सीरीज है वो लीजन से नीचे वाली होती है, तो अगर आपका बजट ज्यादा है आप लीजन के लिए जाओ, लीजन ऑब्वियसली इससे बेटर है। Then Dell G fifteen, G fifteen के अंदर भी मैं कहूंगा मैंने रिव्यू किया ryzen 5 वाला। Dell G fifteen से मैं कहूंगा कि ये वाला जो लैपटॉप है वो डिस्प्ले के मामले में बेटर है, पोर्ट्स के मामले में बेटर है, वायरलेस कनेक्टिविटी के मामले में नहीं है, एंड बिल्ड क्वालिटी के मामले में नहीं है। जी फिफ्टीन की बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है, तो उसमें आप चॉइस कर लेना, वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। तो यही सारे लैपटॉप थे 3050 वाले जो मैंने रिव्यू कर रखे थे, साइड बाय साइड आपके सामने कंपेयर थोड़े बहुत कर दिए। बाकी अगर इन डेप्थ रिव्यू देखना है, उनकी परफॉर्मेंस देखनी है तो उनके रिव्यू देख लो। अब अगर 79,000 के हिसाब से इस लैपटॉप को जज करते हैं तो मैं कहूंगा थोड़ा सा एक्सपेंसिव साइड है। मेरे हिसाब से इसका प्राइस 75 टू 76,000 होना चाहिए था। बाकी सारे कंडीशंस मैंने आपको बता दी। एमएस ऑफिस आपको मिल जाएगा, क्लीन लुकिंग लैपटॉप है, तो अगर ऑफिस जाने वाले हो, बेसिक यूसेज कॉलेज वॉलेज, तो डेफिनेटली gaming वाली लुक नहीं देता आपको। अब आपकी चॉइस है, आपको लेना है या नहीं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। और आपके क्या थॉट्स है इस लैपटॉप के बारे में और मेरे बारे में, <laughs> वीडियो के बारे में, कमेंट सेक्शन में बता देना। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।